So hey guys, welcome back to our new video on chapter number 10 that is light, reflection and refraction. So ये गाइस आप ये वीडियो मतलब इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ना, चाहे आप किसी भी वीडियो से पढ़ो, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि आप इसी वीडियो से पढ़ो, कहीं से भी पढ़ो, पूरा पढ़ना, क्योंकि चैप्टर सीबीएसई ने इसमें से बस एक दो पॉइंट हटाए हैं और ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आई I must say कि ये चैप्टर आपके सिलेबस, आपके सीबीएसई के एग्ज़ाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं हम। व्हाट इज़ लाइट. लाइट क्या होती है? एक एक ऐसी एनर्जी की फॉर्म होती है जिसकी वजह से हम देख सकते हैं, ठीक है, that give us sensation of vision. अभी तो बहुत नॉर्मल सी बात है कि it enable us to see object when it come close to us, मतलब कि हमें देखने के लिए एबल करती है लाइट, ठीक है। अब हम ऑब्जेक्ट की बात करें तो हमारे पास दो ऑब्जेक्ट आते हैं, एक होता है ल्यूमिनस, एक होता है नॉन ल्यूमिनस। ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट क्या होता है? ऐसे ऑब्जेक्ट जो शाइनी होते हैं, मतलब इनके पास अपनी खुद की लाइट होती है। लेकिन नॉन ल्यूमिनस क्या होता है? ये अपनी खुद की लाइट एमिट नहीं कर सकते, ये शाइनी नहीं होते। ल्यूमिनस में क्या जाएगा? अपनी खुद की लाइट होती है इनके पास, तो एग्जाम्पल सन। नॉन ल्यूमिनस पर तो खुद की लाइट नहीं होती, तो उसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा हमारा? चेयर, ठीक है। If we move further, so there are properties of light. मतलब लाइट की क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती है? हमेशा स्ट्रेट लाइन में जाती है लाइट, कभी ऐसे ऐसे करके नहीं जाती। लाइट हमेशा सीधी जाती है, चाहे वो रिफ्लेक्ट चाहे वो रिफ्लेक्ट हो, चाहे वो रिफ्रैक्ट हो, चाहे वो ट्रांसमिट करे, ठीक है। लाइट वैक्यूम में स्पीड ऑफ लाइट बहुत ज़्यादा होती है, दैट इज़ थ्री इंटू टेन की power eight. Okay, one more one more interesting thing guys, आप लोगों ने सुना होगा कि जब भी थंडर स्टॉर्म होता है तो हमें पहले दिखाई देता है, बाद में सुनाई देता है। कुछ लोग इसको जोक में ले लेते हैं कि हमारी आँखें पहले होती हैं, कान बाद में होते हैं, इसलिए सुनाई दिखाई पहले देता है, सुनाई बाद में देता है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, इसके पीछे एक लॉजिक होता है कि हमारी स्पीड ऑफ लाइट, ये हमारी speed of light is more than speed of sound, मतलब हमारी लाइट की स्पीड ज़्यादा होती है साउंड के मुकाबले में, इसलिए जब भी थंडर स्टॉर्म मतलब बिजली कड़कती है तो इसलिए पहले वो हमें पहले दिखाई देती है, फिर सुनाई देती है, ठीक है। अब हमारी प्रॉपर्टीज़ पढ़ रहे थे ना हम, एक तो लाइट हमेशा हमारी स्ट्रेट लाइन में जाती है, इसकी वैक्यूम में इसकी स्पीड कितनी होती है? बहुत ज़्यादा होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है, मतलब इसको कोई मीडियम नहीं चाहिए होता है ट्रैवल करने के लिए, ये कहीं भी ट्रैवल कर जाती है, ठीक है।
अब अब हम मेन चीज़ पाएंगे। देखो, जब भी कोई लाइट किसी भी सब्सटेंस पे पड़ेगी तो तीन केस होंगे उसके। या तो एब्जॉर्ब हो जाएगी, किसी भी सब्सटेंस पे जाके एब्जॉर्ब हो गई, ठीक है, अंदर गई एब्जॉर्ब हो गई। सेकंड केस क्या होगा, लाइट गई सब्सटेंस पे गई और वो ट्रांसमिट हो गई। और थर्ड केस क्या हुआ, लाइट गई और वो रिफ्लेक्ट बैक हो गई। जब वो एब्जॉर्ब होगी उसका एग्जाम्पल क्या होगा, जैसे हमारा ब्लैक बोर्ड हो गया, स्पॉन्ज हो गया। स्पॉन्ज देखोगे ना आप लोगों ने, उसमें डॉट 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 होते हैं, उसमें वो लाइट एब्जॉर्ब हो जाती है। ट्रांसमिट कौन करेगा, हमारा ग्लास की सब्सटेंस। और रिफ्लेक्ट कौन करेगा, हमारा बाउंस बैक, उससे हम बोलेंगे वो करेगा मिरर, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे चैप्टर का मेन टॉपिक जो हमारा नाम ही था रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। हम पढ़ेंगे रिफ्लेक्शन के बारे में। सो रिफ्लेक्शन क्या होता है, bouncing back of light. Bouncing back मतलब कि लाइट का वापस जाना। ये हमारा कोई मान लो मिरर है, ठीक है, लाइट आई हमारी मिरर से होके बाउंस बैक कर गई, तो इस फिनोमिना बाउंस बैक के फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं, reflection of light. The process of bouncing back of light rays when falls on surface of object, that object may call mirror और मेटल सब और any metal type of substance, ठीक है। लाइट का आना और उसका बाउंस बैक कर जाना, उसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्शन, ठीक है। अब हमारी रिफ्लेक्शन में भी हमारी देखो अलग अलग टर्म्स होती हैं। अगर हम लोग टर्म्स के बारे में पढ़ेंगे तो इस टाइप से होता है। देखो ये हमारा मिरर का सरफेस है, हमारी एक लाइट आई और लाइट हमारी चली गई। अब जो लाइट आई है और जो लाइट गई है उनके बीच में हमारा एक नॉर्म परपेंडिकुलर लाइन बनती है, बताऊंगी मैं आपको सब कुछ, ठीक है। जो लाइट आई हमारी उसको हम क्या बोलेंगे, हमारी incident ray, light falls on object. जो हमारी लाइट वापस से गई, वापस बैक बाउंस बैक होके गई, उसको हम क्या बोलेंगे, reflected ray, ray which sent back और bouncing bouncing back of light, ठीक है। और एक हमारा नॉर्मल होता है। ये नॉर्मल क्या होता है, ये जिस सब्सटेंस पे इंसिडेंट रे आती है ना, उस सब्सटेंस पे एक परपेंडिकुलर लाइन बनती है, उसे हम बोलते हैं नॉर्मल, ठीक है। ये नॉर्मल हमारा एंगल आई और एंगल are बनाने के काम आता है। अब आप बोलोगे एंगल आई क्या होता है, देखो एंगल आई क्या होता है हमारा, जो भी हमारी इंसिडेंट रे आई और नॉर्मल, इनके बीच में जो हमारा एंगल बनता है उसको हम इस जो एंगल बनेगा उसको हम बोलेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंट, मतलब इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल। और जो हमारी लाइट बाउंस बैक हुई और नॉर्मल के बीच का एंगल को हम क्या बोलेंगे, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। गाइस यहाँ पे एक चीज़ आप बिल्कुल अच्छे से याद रखना, बच्चे बहुत ज़्यादा मिस्टेक कर देते हैं, वो लोग इंसिडेंट रे और प्लेन को जो सर्फ वो सरफेस ऑफ मिरर है ना, उसको एंगल ऑफ इंसिडेंट लिख देते हैं। ये बिल्कुल गलत होता है, ऐसा कुछ नहीं होता। हमारा हमेशा एंगल जो भी बनाता है एंगल ऑफ इंसिडेंट रे और हमारा नॉर्मल मिलके एंगल बनाते हैं। इंसिडेंट रे अगर और नॉर्मल मिलके बनाएँगे तो एंगल ऑफ इंसिडेंट कहलाएगा वो, और अगर हमारा रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल बनाएँगे तो हमारा वो एंगल आर कहलाएगा। ठीक है, ऐसे मैंने डेफिनेशन में भी पूरा का पूरा लिखा है। इंसिडेंट रे मतलब एंगल बिटवीन, नहीं, इंसिडेंट एंगल मतलब angle between incident and incident ray and normal, और एंगल आर मतलब angle of reflection, angle between reflected ray and normal. ये तो हमारी normal, normal term, basic terms हो गई। अब हम पढ़ेंगे लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, मतलब रिफ्लेक्शन काम करेगा तो उसके तो अपने अपने लॉज होंगे ना। आप लोग घर में काम करते हो, आप लोग अपने रूल्स बनाते हो कि हम लोग इधर नहीं जाएँगे, इधर नहीं जाएँगे। तो इस तरीके से रिफ्लेक्शन ने भी अपने दो लॉज बनाए हैं कि वो उन्हीं के बेसिस पे काम करता है। ये फॉलो हुए तो वो काम करेगा, वरना काम नहीं करेगा। ढीठ है रिफ्लेक्शन भी हमारा एक तरीके से। अब रिफ्लेक्शन के लॉज क्या होते हैं कि हमारा एंगल ऑफ आई और एंगल ऑफ आर, मतलब कि हमारा इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड एंगल सेम होते हैं। देखो सेम ही है, लाइट आई चली गई, नॉर्म मतलब कि लाइट आई हमारी नॉर्मल बना और नॉर्मल की वजह से वो लाइट मतलब नॉर्मल से होते हुए लाइट चली गई। तो जो एंगल आई बना और एंगल आर बना वो दोनों एक दूसरे के इक्वल होते हैं। और एंगल आई, एंगल आर और नॉर्मल ये सब एक ही प्लेन पे लाई कर रहे हैं, मतलब एक ही सरफेस पे लाई कर रहे हैं। ये नहीं कि एंगल आई अलग किसी और मिरर पे, एंगल आर किसी और मिरर पे, नहीं, सब एक ही सरफेस पे लाई कर रहे हैं। ठीक है, ये तो हमारा लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हो गए। अब हमारी देखो टू टाइप्स ऑफ इमेज, ये आपको रिफ्लेक्शन में भी पढ़ना है, रिफ्रैक्शन में भी पढ़ना है। हम जब भी हमारी इमेज बनती है ना, वो दो टाइप की होती है, एक होती है वर्चुअल, एक होती है रियल। वर्चुअल मतलब नकली, रियल मतलब बिल्कुल असली इमेज। ठीक है, तो वर्चुअल इमेज क्या होती है, जो इमेज बिल्कुल सीधी होती है, इसका मतलब इंक्रीज नहीं है, अभी मैं इसका मतलब बता रही हूँ सीधी इमेज। और रियल, रियल इमेज क्या होती है, जो इमेज हमारी उल्टी होती है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल अच्छे से याद करना, वर्चुअल और इन्वर्टेड को। अब हमारा वर्चुअल इमेज क्या होती है, देखो जब भी हमारी कोई लाइट आएगी, ये हम अगर कॉन्केव मिरर की बात करेंगे, कोई भी लाइट आएगी रिफ्लेक्ट बैक कर जाएगी, तो जो लाइट रियल में रिफ्लेक्ट बैक हो रही है ना, तो उससे जो एंगल बन रहा है, इससे जो इमेज बन रही है, उसको हम बोलते हैं रियल इमेज। मतलब हमें इसे इमेजिनेशन में नहीं ले जाना पड़ रहा, जो एक्चुअल इंटरसेक्शन होता है ना लाइट रेस का, उसको हम बोलते हैं रियल इमेज। और एक जो हमारी वर्चुअल इमेज आती है वो क्या होता है, हम देखो उसमें क्या होता है, लाइट आई हमारी बाउंस बैक कर गई। हम अब इसको इमेजिनेशन में मिलाते हैं लाइट को, इमेजिनेशन में उस नीचे से भी ऐसे हुआ, अगर लाइट आई चली गई, अगर हम इसको इमेजिनेशन में बनाएँगे तो हमारी इमेज कहाँ बनेगी? यहाँ पे, और वो इमेज सीधी बनेगी, सीधी बनेगी। तो यही हमारी होती है वर्चुअल इमेज। तो रियल इमेज क्या होती है? जो रियल एक्चुअल इंटरसेक्शन से बनती है हमारी। और वर्चुअल इमेज क्या होती है? जो हमारी इमेजिनरी इंटरसेक्शन से बनती है। और ये तो आपको अभी आगे पढ़, ये तो अब आप ऐसे याद कर लो कि रियल रियल इमेज हमारी कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स लेंस बनाता है, वर्चुअल इमेज हमारी कॉन्वेक्स मिरर और कॉनकेव लेंस बनाता है। उल्टा उल्टा होता है दोनों में, ठीक है। अब अब हम अगर बात करें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टर्म की, तो हमारी आती है जो रियल इमेज होती है ना, वो हमेशा हमारी स्क्रीन पे बनती है। स्क्रीन बोले तो जैसे आप लोग मूवी देखने जाते हो ना, वहाँ पे सिनेमा की जो स्क्रीन होती है उस पर। अब आप बोलोगे वो तो सीधी होती है, जो पीछे प्रोजेक्टर लगा हुआ होता है ना, उसमें इमेज हमारी उल्टी होती है, लेकिन जैसे वो हॉल स्क्रीन पे जाती है, उस स्क्रीन पे जाते जाते पाथवे से वो सीधी हो जाती है, ठीक है। और जो वर्चुअल इमेज होती है वो हमारी कभी भी स्क्रीन पे नहीं बनती। वर्चुअल इमेज हमेशा हमारी मिरर वगैरह पे बनती है, स्क्रीन पे नहीं बनती, ठीक है। ये गलत लिखा है, इसमें होगा वर्चुअल इमेज जो हमारी screen do not form on screen, जो स्क्रीन पे नहीं बनती, ठीक है। अब वर्चुअल मिरर का, अब अब आप बोलोगे वर्चुअल इमेज का भी एग्जांपल दो। ये ना इमेज ऑन स्क्रीन, ये मैंने थोड़ा सा गलत लिख दिया, स्क्रीन नहीं, image on plane mirror, plane mirror लिख दो, प्लेन मिरर। जो प्लेन मिरर में इमेज होती है बिल्कुल सीधी होती है ना, तो उसको हम बोलते हैं वर्चुअल इमेज है वो हमारी, मतलब सीधी इमेज। हमेशा जहाँ भी टर्म आएगा वर्चुअल, तो वर्चुअल एंड इरेक्ट साथ में आएगा, रियल एंड इन्वर्टेड साथ में आएगा। तो क्या समझे, वर्चुअल इमेज जो हमारी इमेजिनेशन में इंटरसेक्शन होता है, और जो रियल इमेज होती है वो हमारी एक्चुअल में इंटरसेक्शन होता है लाइट रेज का। और जो हमारी वर्चुअल इमेज होती है वो कभी भी स्क्रीन पे नहीं बनती, रियल इमेज हमेशा हमारी स्क्रीन पे बनती है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे image form by plane mirror. Plane mirror में जो हमारी इमेज बनती है बिल्कुल प्लेन मिरर में, वो उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। अभी मैंने बताया ना वर्चुअल एंड इरेक्ट होती है वो, वर्चुअल मतलब नकली, इरेक्ट मतलब सीधी। वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज होती है हमारी। अब ऑब्जेक्ट का और इमेज का साइज़ भी सेम होता है, हाइट भी सेम होती है, और इमेज हमारी behind the mirror as object is in front of it, मतलब बिहाइंड द मिरर बनती है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है लेटरली इन्वर्टेड। लेटरल इन्वर्जन का मतलब क्या होता है हमारा कि कोई जब आप मिरर के सामने खड़े होते हैं, आपने देखा होगा ना, आपकी राइट साइड मिरर में लेफ्ट साइड को दिखती है और लेफ्ट साइड आपकी राइट साइड में दिखती है। मतलब मिरर में राइट वाला पोर्शन लेफ्ट वाले पोर्शन पर दिखता है और लेफ्ट वाला पोर्शन राइट वाले पोर्शन पर दिखता है, या फिर वाइसा वर्सा। इसी को बोलते हैं हम लेटरल इन्वर्जन, मतलब बिल्कुल इन्वर्जन बिल्कुल चेंज हो जाता है। इसका हम अगर यूज़ देखेंगे ना लेटरल इन्वर्जन का, तो लेटरल इन्वर्जन देखा होगा आपने, जो हमारी एंबुलेंस होती है, एंबुलेंस हमेशा उल्टा लिखा होता है ऐसे करके कुछ, B U L A N C E, कुछ इस तरीके से, ताकि जब भी ये इमेज हमारी किसी भी मिरर पे बने तो वो बिल्कुल सीधी बन के आए। मतलब कि जो व्हीकल्स होते हैं उनके मिरर जब भी एंबुलेंस को देखे तो ये चीज़ बिल्कुल सीधी बन के आए। और सीधी क्यों बन के आएगी? लेटरल इन्वर्जन की वजह से, ठीक है। तो लेटरल इन्वर्जन क्या हुआ? When object is placed in front of plane mirror the right side appears as left and vice versa. Right side हमारी लेफ्ट की तरह दिखती है और लेफ्ट साइड हमारी राइट की तरफ को, ठीक है। ये हमारा हो गया लेटरल विजन। करेक्टरिस्टिक हो गई प्लेन मिरर की। हमारा क्या होगा? यूजेस। यूजेस क्या क्या होता है प्लेन मिरर के? खुद को देखने के लिए, और हमारा शॉप्स पर लगे हुए होते हैं ताकि इमेज बिल्कुल रियल दिखे और बड़ी सी दिखे थोड़ी। पेरिस्कोप्स, पेरिस्कोप देखा होगा ना आपने, ये ना हमारी नदियों में यूज़ होता है, कुछ इस तरीके का सब्सटेंस होता है। यहाँ पे मिरर लगा होता है, यहाँ पे मिरर लगा होता है। लाइट, जैसी लाइट हमारी आएगी रिफ्लेक्ट होगी और हमारी आईज में, ये हमारी आईज है, ये कुछ इस तरीके से बहुत बेकार बनी है, ये आईज हैं। तो आईज में हमें कोई भी इमेज दिख जाएगी। ये पानी में हम पानी में आर्मी यूज़ करती है ताकि वो बाहर की चीज़ें, बाहर क्या काम हो रहे हैं वो देख सकें, ठीक है। पेरिस्कोप में काम आता है प्लेन मिरर हमारा। और एम्बुलेंस, वही है एम्बुलेंस को देखने के लिए, वो एम्बुलेंस वर्ड को देखने के लिए काम आता है। इसी को, इस चीज़ को हम बोलते हैं लेटरल इन्वर्जन, ठीक है। So okay guys, that's it for now. हम इस पार्ट, इस वीडियो को ना, मतलब लाइट चैप्टर को हम तीन पार्ट में पढ़ेंगे। एक में हमने पढ़ा है बेसिक इंट्रो, बेसिक इंट्रो पढ़ा एक में हमने, एक में हम पढ़ेंगे रिफ्लेक्शन पूरा का पूरा, और एक में हम पढ़ेंगे रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन पूरा का पूरा। तो अभी ज़्यादा लंबी ना हो जाए ना वीडियो ताकि आपको इंटरेस्ट भी आए, इसलिए मैं अभी एंड नहीं करेंगे, बल्कि एक चीज़ और बतानी थी मुझे आपको, that is हमने ये पढ़ लिया स्फेरिकल मिरर्स। जो हमारे मिरर्स होते हैं ना वो दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है हमारा कॉनकेव मिरर, एक होता है हमारा कॉन्वेक्स मिरर। देखो आप ना देखा होगा आपने, चम्मच इस तरीके की होती है, है ना, चम्मच। तो अभी मैं चम्मच का बताती हूँ कॉन्सेप्ट। अभी हमारा कॉनकेव मिरर क्या होता है, एक ऐसा मिरर होता है जिसका हमारा आउटर सरफेस पॉलिश्ड होता है और हमारे जितने भी रिफ्लेक्शन, ये मिरर हमेशा हमारी रिफ्लेक्शन परफॉर्म करते हैं, और जो हमारे लेंस होते हैं वो जो हमारे मिरर्स होते हैं वो हमेशा हमारी रिफ्लेक्शन, देते हैं। और जो हमारे लेंस होते हैं, लेंस मतलब ये तो हमारे ग्लास से बने हुए होते हैं ना, ये हमारा रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन देते हैं। रैक्शन और लैक्शन, इनमें डिफरेंस देखना है आपको। जो हमारा कॉन्केव मिरर होता है, इसका आउटर सरफेस पॉलिश होता है, जितनी भी रिफ्लेक्शन होती है इसमें वो अंदर की तरफ को होती है, लाइट गई ऐसे करके, ठीक है। और जो हमारा कॉन्वेक्स मिरर होता है वो हमारा अंदर से पॉलिश्ड होता है और वो हमारा, अम, आउटर साइड पर रिफ्लेक्शन देता है, लाइट आती है ना वो डाइवर्ज कर जाती है ऐसे करके, ठीक है। तो इसमें क्या हुई, लाइट आई वो अंदर की साइड को ही चली गई, इसलिए हम इसे बोलते हैं कॉन्वर्जिंग मिरर। और इसमें क्या हुआ, लाइट आई और वो डाइवर्ज कर गई, इसलिए हम इसे बोलते हैं डाइवर्जिंग मिरर, ठीक है। और जो हमारा कॉन्केव मिरर होता है उसका आउटर सरफेस मतलब, अ, reflecting surface is curved inward, मतलब रिफ्लेक्टिंग सरफेस, सरफेस हमारा अंदर की तरफ को, रिफ्लेक्शन अंदर की तरफ से होती है हमारी, इसलिए लिखा है रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर की तरफ को कर्व्ड होता है। और जो हमारा पॉलिश होता है ना वो बाहर की तरफ को होती है। और कॉन्वेक्स मिरर में reflecting surface is curved outward, मतलब बाहर हमारी इसकी रिफ्लेक्शन होती है, ठीक है। और जो हमारा कॉन्केव मिरर होता है ये मोस्टली हमारी रियल एंड इन्वर्टेड इमेज दिखाता है, मतलब ये ना इसमें एक दो केस छोड़ के सारी की सारी हमारी इन्वर्टेड मतलब उल्टी इमेज दिखाता है। और जो कॉन्वेक्स मिरर होता है इसमें सारे केस में हमारी ये सीधी इमेज दिखाता है, बिल्कुल सीधी इमेज, मतलब वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज दिखाता है हमारी। और कॉन्केव मिरर हमारी रियल एंड इन्वर्टेड इमेज दिखाता है। अब अगर हम देखेंगे चम्मच का, चम्मच हमारी कुछ इस तरीके से होती है ना, है ना। आप ना अब घर में जाके देखना अपने कि जो चम्मच का बाहर वाला पोर्शन होता है वो हम, मतलब कि अगर हम चम्मच को अंदर वाले साइड पे देखेंगे तो हमारी इमेज हमेशा उल्टी दिखेगी, और अगर हम चम्मच में बाहर वाली शक्ल, बाहर वाली साइड पे अपनी फ़ोटो देखेंगे तो हमारी इमेज हमेशा सीधी दिखेगी। क्यों? क्योंकि बाहर वाली साइड पे बाहर की तरफ को रिफ्लेक्शन हो रहा है ना, बाहर की तरफ को, तो ये कॉन्वेक्स मिरर हो जाएगा बाहर वाला, तो इसलिए हमारी इमेज हमेशा सीधी दिखेगी। और कॉन्केव मिरर मतलब कि अंदर की साइड को जहाँ पर रिफ्लेक्शन होता है वहाँ पे हमारी इमेज उल्टी दिखती है, इसलिए चम्मच के अंदर साइड पे उल्टी इमेज दिखेगी और बाहर साइड पे आपको सीधी इमेज दिखेगी। तो ये आपको बस याद रखना है, कॉन्केव मिरर कॉन्वर्जिंग होता है, कॉन्वेक्स मिरर डाइवर्जिंग होता है। कॉन्वर्जिंग मतलब सारी लाइट आके कॉन्वर्ज कर जाना, कॉन्वर्ज कर जाना, ऐसे सारी लाइट आके कॉन्वर्ज कर जाना। और डाइवर्ज मतलब जो हमारी लाइट आ, देखो ये तो पॉलिश सरफेस है, जो हमारी लाइट आ रही है वो डाइवर्ज कर जाना, मतलब बाहर, बाहर की तरफ चले जाना, बिल्कुल कॉन्वर्ज ना होना। बाद में हम इमेजिनेशन में मिला लेते हैं उसे, लेकिन ये डाइवर्ज हो जाती है।
ठीक है, दैट्स ऑल फॉर नाउ. अभी हम अगली क्लास में पढ़ेंगे सारे के सारे कॉन्वेक्स मिरर और कॉनकेव मिरर, इन सब के बारे में रिफ्लेक्शन और ज़्यादा अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक है, अभी हमने क्या पढ़ा सारा का सारा, let's take a summary in two minutes. Light क्या होती है? ऐसी एनर्जी होती है जो हमें देखने में हेल्प करती है। Luminous object, non, non luminous object हमारे दो टाइप के होते हैं, दो टाइप के ऑब्जेक्ट होते हैं। ल्यूमिनस जो हमारा खुद, जो खुद की लाइट एमिट करता है, नॉन ल्यूमिनस जो खुद की लाइट एमिट नहीं करता। प्रॉपर्टीज़ ऑफ लाइट अलग अलग है कि वो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है, इसकी स्पीड इतनी होती है, ई एम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है ये। और रिफ्लेक्शन क्या होता है हमारा, bouncing back of light. Example silver से हो सकता है ये या फिर मिरर से हो सकता है ये। और हमारा लॉस पढ़ेंगे हम। लॉस क्या होता है रिफ्लेक्शन के, angle I is equal to angle R और angle I R N lie on same plane, where angle I is equal to angle of incident, R is equal to angle of reflection and is equal to normal. हमारी दो टाइप की इमेज होती है, virtual and real image. Virtual image क्या होती है, जो हमेशा सीधी इमेज होती है, और रियल इमेज क्या होती है, जो हमारी उल्टी इमेज होती है। वर्चुअल हमेशा हमारी स्क्रीन पर नहीं बनती, ये हमारी सिर्फ और सिर्फ मिरर्स पे बनती है, और रियल इमेज हमारी स्क्रीन पर बनती है। वर्चुअल इमेज जो हमारी होती है वो इमेजिनेशन में इंटरसेक्शन होता है लाइट रेस का, जो रियल इमेज होती है हमारी एक्चुअल में इंटरसेक्शन होता है लाइट रेस का। अब प्लेन मिरर की करैक्टरिस्टिक्स भी बहुत सारी होती हैं। ये वर्चुअल इरेक्ट इमेज दिखाता है और सेम साइज और सेम हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट होता है। इमेज जो बनती है हमारी वो ऑब्जेक्ट के सेम साइज और सेम हाइट की होती है। और हमारे लेटरल इन्वर्जन शो करता है। लेटरल इन्वर्जन बोले तो राइट साइड लेफ्ट में दिखता है हमारा और लेफ्ट साइड हमारा राइट में दिखता है। ठीक है, इस फॉर एग्जांपल हमारा एंबुलेंस, जो एंबुलेंस उल्टा लिखा हुआ होता है वो व्हीकल्स के मिरर में हमेशा बिल्कुल सीधा दिखता है, रियर व्यू में बिल्कुल सीधा दिखता है। और खुद को देखने के काम आता है ये, इसके यूजेस क्या क्या है, खुद को देखने में काम आता है, शॉप्स में यूज़ होता है, पेरिस्कोप्स में यूज़ होता है और एंबुलेंस को सीधे देखने के यूज़ आता है। मिरर्स हमारे दो टाइप के होते हैं, spherical mirrors, concave mirror, convex mirror. Concave mirror क्या होता है हमारा कॉन्वर्जिंग, कॉन्वेक्स मिरर क्या होता है हमारा डाइवर्जिंग। कॉन्वर्जिंग मतलब जो लाइट को सारी कॉन्वर्ज कर ले अंदर की तरफ को, कॉन्वेक्स मतलब जो हमारी लाइट को बाहर फेंक दे। ठीक है, और इसका कॉनकेव का रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर होता है और कॉन्वेक्स का रिफ्लेक्टिंग सरफेस आउटवर्ड होता है। दैट्स इट। अगली क्लास में हम सारा का सारा पढ़ेंगे हम स्फेरिकल मिरर्स के और द रे डायग्राम्स। तो आपको, आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप लोग ले सकते हो। मैं छोटा कर देता कि ईजिली हो जाए। ये हो गया हमारा ये। और गाइस हमारा टेलीग्राम पे भी चैनल है, अगर आप लोगों को चैनल पे जुड़ना है और ज़्यादा न्यूमेरिकल्स वहाँ करवाएंगे वहाँ पे हम लोग, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, आपको टेलीग्राम का चैनल मिल जाएगा। Thank you.